Hello everyone, welcome to OOkul India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम लोग बात करेंगे about this national list of essential medicines. ये 2022 की एक नई लिस्ट आई है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। और ये जो टॉपिक है ये आपका प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पॉर्टेंट है और मेंस में भी जो है इससे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो चलिए इसको स्टार्ट करेंगे। और सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि ये सिलेबस के किस पॉइंट से या किस टॉपिक से जो है वो मैच करता है। तो सिलेबस मैपिंग हमने इसकी करी है। तो ये अगर आप यहाँ पर देखें तो जो आपका जीएस पेपर टू है, यानी कि जिसमें हम लोग बात करते हैं about governance, constitution, polity, social justice और IR that is international relations की, उसमें ये टॉपिक बनता है कि government policies and interventions for the development in various sectors and issue arising out of their design and implementation. ठीक है, इस टॉपिक का ये जो है सिलेबस के इस टॉपिक से ये मैच करता है। अब इसके बाद इसके बारे में हम लोग अगर बात करें तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि अभी तक की स्टोरी क्या रही है। अभी तक की स्टोरी ये रही है कि आज से दो दिन पहले यानी कि तेरह सितंबर के दिन national list of essential medicines यानी कि NLEM 2022 ये रिलीज की गई थी। इस पूरे की पूरे लिस्ट में जो है वो तीन सौ चौरासी यानी कि 384 मेडिसिन है और 27 कैटेगरीज में वो मेडिसिन अवेलेबल है। ठीक है, ये बात क्लियर है। अब अभी जो लिस्ट आई है 2022 की, ये पहली बार नहीं आई है। ठीक है, इस तरीके की लिस्ट जो है वो हमारे पास पहले से भी अवेलेबल है। अब वो पहले से क्या लिस्ट थी उसके बारे में हम लोग जानेंगे लास्ट में। फिलहाल आप आगे देखिए, जो 2022 की लिस्ट आई है इसमें 34 नई ड्रग्स जो है यानी कि twenty thirty four, thirty four new drugs को जो है वो इसमें ऐड किया गया है और 26 ड्रग्स को क्या किया गया है इसमें से हटाया गया है, दे हैव बीन रिमूव्ड। ठीक है, इंक्लूडिंग कॉमन गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल मेडिसिन, जैसे कि कुछ मेडिसिन के नाम दिए गए हैं, इनका नाम हटा दिया गया है। ठीक है, तो ये मेडिसिन का नाम जो है वो एज सच याद रखने की हमें ज़रूरत नहीं है। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कौन सा जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके लिए किस तरीके से एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगी। ठीक है, तो सबसे पहली बात ये ध्यान रखेंगे कि तीन सौ चौरासी मेडिसिन हैं सत्ताईस कैटेगरीज में, 34 को नया ऐड किया गया है, 26 को जो है वो डिलीट किया गया है या एलिमिनेट किया गया है। इसके बाद अब हम लोग बात करते हैं, ये एक ट्वीट है जो डॉक्टर मनसुख मांडविया है, यानी कि जो हमारे यूनियन मिनिस्ट्री में जो आपके हेल्थ मिनिस्टर हैं, ठीक है, उन्होंने ये ट्वीट किया था और इन्होंने ये बोला है कि several antibiotics, vaccines, anti cancer drugs और मैनी अदर इंपॉर्टेंट ड्रग्स जो है वो इसके बाद क्या हो जाएंगी, they will become more affordable, ठीक है, वो ज़्यादा अफोर्डेबल हो जाएंगी और साथ ही साथ पेशेंट्स का जो आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर है वो इससे कम हो जाएगा, यानी कि जो लोग अपनी जेब से पैसा दे के दवाइयाँ खरीदते हैं वो इसके बाद जो है सस्ती हो जाएंगी। तो basically out of pocket expenditure को लेकर या हेल्थ सेक्टर में कितना एक्सपेंडिचर जो है वो किया जा रहा है, इसको लेकर भी हम लोग एक वीडियो बहुत जल्द आपके सामने लेके आएंगे, ठीक है। तो आई होप ये बात क्लियर है। इसके बाद अगर हम बात करें तो जो प्राइजेज हैं, जो Essential Medicines के प्राइजेज हैं, Essential Medicines मतलब वही जो ये NLEM के अंदर इंक्लूड होंगी, ठीक है, इनके जो प्राइजेज हैं वो रेगुलेट कौन करता है, National Pharmaceutical Pricing Authority, that is NPPA या नप्पा भी इसको बोलते हैं, ठीक है। अब ये आपके लिए जो है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बन जाता है कि इन Essential Medicines के प्राइस को कौन रेगुलेट करता है, कौन कंट्रोल करता है, that is National Pharmaceutical Pricing Authority या फिर नप्पा, ठीक है। तो ये पॉइंट आप नोट डाउन करेंगे। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे कि इस लिस्ट में ड्रग्स को ऐड कैसे किया जाता है या कोई भी मेडिसिन या कोई भी ड्रग्स जो है वो इस लिस्ट में कैसे ऐड होती है, इसकी बात करें तो देखिए सबसे पहले NLEM में अगर किसी ड्रग्स को इंक्लूड करना है तो क्या होना चाहिए, the drugs have to be useful in treating diseases which are a public health problem in India, ठीक है, यानी कि वो दवाई ऐसी होनी चाहिए, वो किसी ऐसे बीमारी के इलाज में यूज होनी चाहिए जो पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम है इंडिया में। पहला कंडीशन या पहला क्राइटेरिया ये है। दूसरा क्राइटेरिया ये है कि they have to be licensed and approved by the drugs controller general, जो DCGI है उसके द्वारा अप्रूवल होना चाहिए या लाइसेंस होना चाहिए। साथ ही साथ उस दवाई की प्रूवन एफिकेसी होनी चाहिए कि किसी भी बीमारी से बीमारी से निपटने के लिए या बीमारी के ट्रीटमेंट में उस दवाई की कितनी इफेक्टिवनेस है वो यहां से पता लगेगी। साथ ही साथ सेफ्टी प्रोफाइल भी होना चाहिए उस दवाई का, मतलब वो दवाई जो है खाने के बाद कुछ साइड इफेक्ट्स वगैरह नहीं करनी चाहिए, उसका सेफ्टी प्रोफाइल भी देखा जाएगा। साथ ही साथ उसकी जो कॉस्ट इफेक्टिव है उसकी भी बात की जाएगी कि वो दवाई कितनी कॉस्ट इफेक्टिव है, ठीक है। अगर कोई दवाई बहुत ज़्यादा महंगी है कंपेरेटिवली तो उसको फिर इसमें इंक्लूड नहीं करा जाएगा। And aligned with the current treatment guidelines, जो करंट ट्रीटमेंट गाइडलाइंस है, मतलब किसी भी बीमारी के लिए अगर कोई मेडिसिन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है या वो मेडिकल गाइडलाइंस में अवेलेबल है, इंक्लूडेड है, तो उसको फिर यहाँ पर जो है वो लिया जाएगा, उसमें ऐड किया जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ they have to be recommended under the National Health Programme of India, ठीक है। अगर वो National Health Programme of India के द्वारा रिकमेंडेड की जाती है, मतलब उसके अंडर रिकमेंड की जाती है, तो भी उस मेडिसिन को या उस ड्रग को जो है इस लिस्ट में इंक्लूड किया जा सकता है। जैसे कि यहाँ पर एक एग्जांपल दिया हुआ है कि 2018 में एक लिम्फेटिक फिलेराइसिस एक डिजीज थी, उसके एलिमिनेशन के लिए एक बेसिकली एक नेशनल प्लान चलाया गया था, that is accelerated plan for elimination of lymphatic filariasis. तो उसको लेकर एक दवाई का नाम था that is ivermectin.
ठीक है, इवरमैक्टिन या इवरमैस्टिन जो भी इसको बोलेंगे वो बेसिकली इसका एग्जाम्पल है कि नेशनल हेल्थ प्रोग्राम में अगर वो दवाई रिकमेंडेड है तो भी उसको इसमें इंक्लूड किया जा सकता है। क्लियर है बात? इसके बाद कुछ और पॉइंट्स भी हैं जो हम देखेंगे, वो ये है कि when more than one medicine is available for the same, same therapeutic class, a prototype that is best suited medicine of that class is included. अब कभी-कभी ऐसा भी होता है कि किसी बीमारी के लिए, किसी बीमारी के ट्रीटमेंट के लिए, थेरेपी के लिए एक से ज़्यादा मेडिसिन अवेलेबल होती हैं, तो उस केस में कौन सी इंक्लूड की जाएगी? उनमें से जो बेस्ट सूटेड होगी, मतलब सारी कंडीशंस देखी जाएंगी कि उसकी इफेक्टिवनेस किसकी ज़्यादा है, किसका सेफ्टी प्रोफाइल ज़्यादा है, किसकी कॉस्ट इफेक्टिवनेस ठीक है, उसके हिसाब से फिर उसको इंक्लूड किया जाएगा। अगला पॉइंट ये है, the price of total treatment is considered and not the unit price of a medicine. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू में, इस तरीके के जो स्टेटमेंट है उनको ध्यान रखना है कि सिर्फ और सिर्फ एक दवाई का प्राइस देख के उसको मतलब इसमें ऐड किया जाए या नहीं किया जाए, वो कंसिडरेशन नहीं होता। ठीक है, पूरा का पूरा ट्रीटमेंट का प्राइस देखा जाएगा कि कोई अगर बीमारी है तो उसके ट्रीटमेंट के लिए आपको कितनी दवाइयाँ खानी पड़ेंगी, उसका टोटल कॉस्ट कितना होगा, टोटल ट्रीटमेंट का जो कॉस्ट है वो कितना होगा, उसके हिसाब से जो है वो ये कॉस्ट वाला क्राइटेरिया देखा जाता है। और इसके बाद यहाँ पर एक पॉइंट और दिया हुआ है कि fixed dose combinations are usually not included. जो फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशंस होती हैं उनको इंक्लूड इसमें नहीं किया जाता। ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी ध्यान रखिएगा। इसके बाद आगे अगर हम बात करते हैं कि हमने देखा कि 34 जो ड्रग्स हैं या 34 जो मेडिसिन हैं उनको इससे एलिमिनेट किया गया है, हटाया गया है। तो हम बात करेंगे कि किस तरीके से जो ड्रग्स हैं उनको एलिमिनेट किया जाता है। अभी तो हमने एडिशन के क्राइटेरिया देखे, अब एलिमिनेशन के क्राइटेरिया देखते हैं। एलिमिनेशन के क्राइटेरिया ये है, if it is banned in India, किसी भी दवाई को जो है इस लिस्ट से डिलीट किया जा सकता है अगर वो इंडिया में बैन हो चुकी है तो, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन ये है कि if there are reports of concerns on the safety profile, वही मैंने आपको बताया कि अगर कोई दवाई की सेफ्टी प्रोफाइल को लेकर कुछ कंसर्न है कि उसकी जो सेफ्टी है, मतलब उस दवाई को लेने के बाद अगर कोई साइड इफेक्ट्स वगैरह हो रहे हैं, सेफ्टी प्रोफाइल पर अगर सवाल उठ रहे हैं, तो भी उस दवाई को जो है इस लिस्ट से क्या करा जा सकता है, एलिमिनेट किया जा सकता है या हटाया जा सकता है। अगला यह है कि if a medicine with better efficacy and is cheaper is available, अगर मान लीजिए किसी बीमारी के ट्रीटमेंट के लिए कोई दवाई का यूज हो रहा है, ठीक है, लेकिन कुछ ऐसा डेवलपमेंट होता है, कोई साइंटिफिक डेवलपमेंट होता है जिससे उसी ट्रीटमेंट के लिए कोई और दवाई जो है वो मार्केट में आ गई है, ठीक है, उस दवाई की जो एफिशिएंसी है वो बेटर है, जो नई दवाई आई है उसकी जो एफिशिएंसी है या जो उसकी इफेक्टिवनेस है वो ज़्यादा है और साथ ही साथ वो सस्ती भी है, अगर वो चीपर भी है तो उसको जो है फिर इस लिस्ट में इंक्लूड कर लिया जाएगा। अगला पॉइंट यह है कि if the disease for which a particular medicine is recommended is no longer a national health concern, ठीक है, यानी कि किसी ऐसी बीमारी के लिए किस दवाई का यूज हो रहा था जो अब नेशनल हेल्थ कंसर्न नहीं है, तो उस दवाई को भी फिर इससे इंक्लूड सॉरी एक्सक्लूड कर दिया जाएगा या डिलीट कर दिया जाएगा। I hope clear है बात।
अब यहां पर एक पॉइंट और दिया हुआ है कि एंटी माइक्रोबियल्स के केस में if the resistant pattern has rendered an antimicrobial ineffective then it is removed from the national list of essential medicines. पहली बात तो यह है कि एंटी माइक्रोबियल्स क्या होते हैं। एंटी माइक्रोबियल जैसे आपने बहुत सारी दवाइयां देखी होंगी जिनको बोला जाता है एंटीबायोटिक, ठीक है ना, एंटीबायोटिक, एंटीवायरल, है ना, एंटी फंगल, एंटी पैरासाइटिक, इस तरीके की बहुत सारी जो दवाइयां होती हैं वो कहलाती हैं एंटी माइक्रोबियल, यानी कि वो माइक्रोब्स के खिलाफ लड़ रही हैं। माइक्रोब्स के खिलाफ, माइक्रोब्स क्या होते हैं? जैसे वायरस एक माइक्रोब है, है ना, बैक्टीरिया एक माइक्रोब है, आपका फंगस एक माइक्रोब है, तो उसके खिलाफ जो लड़ रही है उनको बोला जाएगा एंटी माइक्रोबियल। तो एंटी माइक्रोबियल के केस में ये होगा कि अगर मान लीजिए एंटी माइक्रोबियल इनइफेक्टिव हो गया, मतलब अब होता क्या है कि एंटी माइक्रोबियल या जो एंटीबायोटिक वाली दवाइयां हैं उनमें हम इसलिए खाते हैं या उसको हम इसलिए लेते हैं ताकि हमारे बॉडी में जो बैक्टीरिया का असर हुआ है या जो वायरस का असर हुआ है उसको हम क्या कर सकें, रेजिस्ट कर सकें। अगर मान लीजिए वो रेजिस्टेंस जो है, है ना, अब क्योंकि एंटीबायोटिक इसीलिए बोला जाता है कि ज़्यादा नहीं खानी चाहिए, क्योंकि उससे क्या होता है कि बॉडी के अंदर जो बैक्टीरियाज हैं या जो वायरस वगैरह हैं वो क्या हो जाते हैं, उनके अंदर एक रेजिस्टेंस पैदा हो जाती है और फिर इन दवाइयों का असर नहीं होता। तो अगर मान लीजिए ऐसा हो गया है कि दवाइयाँ लेने के बाद या एंटी माइक्रोबियल लेने के बाद हो ऐसा गया है कि जनरल सेंस में अगर हम बात करें तो शरीर के अंदर जो है या जो माइक्रोब्स हैं उनके अंदर रेजिस्टेंस इतनी बढ़ गई है कि अब वो एंटी माइक्रोबियल्स जो है वो इनफेक्टिव हो चुके हैं, यानी कि अब वो एंटीबायोटिक जो है वो काम नहीं कर रहा है या एंटीवायरल जो है वो काम नहीं कर रहा है, तो फिर उस दवाई को इस लिस्ट में नहीं रखा जाएगा, फिर उस दवाई को इससे हटा दिया जाएगा। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी ध्यान रखेंगे आप। इसके बाद आगे मैं बढ़ता हूं, आगे बात करेंगे, एक पॉइंट और इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि इसमें जो अभी पूरी की पूरी लिस्ट मैंने आपको बताई जिसमें थर्टी थ्री एट्टी सेवन मेडिसिन है या थ्री एट्टी सेवन ड्रग्स हैं, उसमें बहुत सारी मेडिसिन के नाम जो है वो दिए हुए हैं, ठीक है, पर आपको वो याद रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि याद होंगे भी नहीं, याद नहीं रखेंगे। सबसे बड़ा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां से आप याद रखेंगे वो ये है कि कुछ मेडिसिन ऐसी हैं जो अंडर पेटेंट है, ठीक है, जो अंडर पेटेंट है उनको भी इंक्लूड किया गया है। तो स्टेटमेंट फॉर्म में आपसे एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि NLEM यानी कि national list of essential medicine includes the medicine which are under patent. तो this statement is correct और wrong, this statement is 100% correct, ठीक है। तो अंडर पेटेंट भी चार दवाइयां जो है वो इसमें इंक्लूड की गई हैं, उनके नाम आप चाहें तो याद रख सकते हैं। एक है बेडाक्विलिन और डेलामेनिड, ठीक है, ये किसके लिए यूज होता है, मल्टीपल ड्रग रेजिस्टेंट टीबी के लिए, ट्यूबरक्लोसिस के लिए। फिर एक दवाई का नाम यहां पर दिया हुआ है दैट इज डोल्यूटग्रेविर, ठीक है, ये एचआईवी इन्फेक्शन के अगेंस्ट यूज होती है। और एक दवाई का नाम दिया हुआ है दैट इज डेक्लाटेसिविर, ठीक है, डेक्लाटेसिविर जो है वो हेपेटाइटिस सी जैसे वायरस वायरल इन्फेक्शंस के अगेंस्ट यूज होती है। बस इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने आपको बताया कि अंडर पेटेंट वाली मेडिसिन भी इसमें इंक्लूड की जा सकती है लिस्ट में, ठीक है। आई होप क्लियर है बात।
इसके बाद आगे देखते हैं what is the purpose of having a list. अब इस लिस्ट को होने का पर्पस क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। तो primary purpose of NLM is to promote the rational use of medicine. सबसे पहली बात तो यह है कि मेडिसिन का जो है वो एक रैशनल यूज होना चाहिए, मिसयूज नहीं होना चाहिए। और तीन फैक्टर्स या तीन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स को जो है वो यहाँ पर कंसिडर किया जाता है। एक है कॉस्ट, एक है सेफ्टी और तीसरा है एफिकेसी। ठीक है, इन तीनों का ही ध्यान रखना है। इसके बाद अगला ये है कि it also helps in the optimum utilization of health care resources and budget, drug procurement policies उसमें हेल्प करती है, health insurance, improving prescribing habits, medical education and training and drafting pharmaceutical policies. तो इन सब के लिए भी जो है ये लिस्ट हेल्प करती है। ठीक है, इसके बाद आगे बात करेंगे तो इन एनी NLEM medicine जो है वो हेल्थ केयर सिस्टम के जो अलग अलग लेवल होते हैं, जैसे primary level of health care है, secondary level of health care है या tertiary level of health care है, तो वहां पर भी ये अलग अलग तरीके से कैटेगराइज की गई है। ठीक है, तो स्टेटमेंट फॉर्म में आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि NLEM के अंदर जो मेडिसिन है वो लेवल ऑफ हेल्थ केयर के आधार पर कैटेगराइज की गई है या नहीं की गई है। तो बिल्कुल की गई है, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी लेवल पर। क्लियर है बात? आगे देख लीजिए NLEM के बारे में थोड़ा सा बात कर लेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। NLEM एक डायनामिक डॉक्यूमेंट है। ठीक है, डायनामिक का मतलब क्या होता है? जो चेंज होता रहता है, इवॉल्व होता रहता है। तो ये डायनामिक डॉक्यूमेंट है और ये रेगुलर बेसिस पर रिवाइज होता रहता है। जैसे अभी हमने देखा 2022 में ये रिवाइज हुआ है, तो रेगुलर बेसिस पर रिवाइज होता रहता है। और किस आधार पर रिवाइज होता है? Considering the changing public health priorities as well as advancement in pharmaceutical knowledge. ठीक है, कि पब्लिक हेल्थ की प्रायोरिटीज को ध्यान में रखते हुए अगर वो बदल रही हैं तो उसके हिसाब से ये लिस्ट रिवाइज होगी, है ना, ये डॉक्यूमेंट रिवाइज होगा। और साथ ही साथ जो फार्मास्यूटिकल नॉलेज है, यानी कि जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में कुछ नए इन्वेंशंस हो रहे हैं, कुछ नए इनोवेशंस हो रहे हैं, कुछ नई साइंटिफिक डिस्कवरीज हो रही हैं, उसकी वजह से कुछ नई दवाइयां आ रही हैं, तो उसके एडवांसमेंट की वजह से भी ये जो है लिस्ट बार बार क्या होती रहती है, रेगुलर बेसिस पर अपडेट या रिवाइज होती रहती है। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि national list of essential medicine जो है वो पहली बार बनाया गया था 1996 में और अभी तक जो है तीन बार रिवाइज हो चुका है 2022 से पहले। एक बार 2003 में हुआ, फिर 2011 में हुआ, फिर 2015 में हुआ और अब ये 2022 में हो रहा है। तो चौथी बार ये रिवाइज हो रहा है और पहली बार जो है वो 1996 में इसको बनाया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे NLEM इंडिपेंडेंट एक स्टैंडिंग नेशनल कमेटी होती है ऑन मेडिसिन, जैसे SNCM। ठीक है, ये यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा 2018 में बनाई गई थी।
और इस कमिटी ने एक्सपर्ट्स और स्टेक होल्डर्स के साथ डिटेल डिस्कशन किया और उसने जो NLEM है उसको रिवाइज किया 2015 में, और साथ ही साथ अपनी जो रिपोर्ट है वो NLEM 2022 की जो रिपोर्ट है वो हेल्थ मिनिस्ट्री को भेजी, ठीक है, कि कौन सी दवाइयाँ जो है वो इंक्लूड होनी चाहिए, हटा देनी चाहिए, वो सारी की सारी जो रिकमेंडेशंस हैं, जो अपनी रिपोर्ट है वो हेल्थ मिनिस्ट्री को भेजी। और हेल्थ मिनिस्ट्री ने क्या किया, हेल्थ मिनिस्ट्री ने, गवर्नमेंट ने इनके जो रिकमेंडेशंस थे उनको एक्सेप्ट किया, ऑफ द कमेटी, कमेटी के जो रिकमेंडेशंस थे उनको एक्सेप्ट किया और इस लिस्ट को क्या किया, अडॉप्ट किया, ठीक है। तो आई होप बात क्लियर है किस तरीके से इस लिस्ट में चेंज होता है, वो भी मैंने आपको बता दिया कि एक कमेटी है जो एक्सपर्ट्स के साथ, स्टेक होल्डर्स के साथ कुछ डिस्कशंस करती है, कंसल्टेशन करती है और उसके बाद फिर वो हेल्थ मिनिस्ट्री को अपनी जो रिकमेंडेशंस हैं, जो रिपोर्ट है वो सेंड करती है। फिर वो गवर्नमेंट के ऊपर या जो मिनिस्ट्री है उसके ऊपर निर्भर करता है कि वो उसको एक्सेप्ट करे या ना करे। तो यहाँ पर उन्होंने एक्सेप्ट किया है और लिस्ट को अडॉप्ट कर लिया है। आई होप बात क्लियर है। बहुत ही अच्छा टॉपिक था और बहुत ही शॉर्ट में हमने इसको कवर किया है और प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से इस तरीके के जो टॉपिक है या जिस तरीके की इन्फॉर्मेशन है वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाती है। पीडीएफ आपको इसकी जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां के थ्रू आप इसकी पीडीएफ ले सकते हैं। बाकी अगर मैं बात करूं कि GS2 के जो और कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं, ठीक है, GS2 के भी हमारे पास कुछ और कोर्सेज अवेलेबल हैं। पॉलिटी का फुल कोर्स है, साथ ही साथ Indian constitution at work class eleventh NCERT इसका भी फुल कोर्स है, और गवर्नेंस का कोर्स है, और जो हमारा इंटरनेशनल रिलेशन है इसका भी कोर्स हमारे पास अवेलेबल है। हमारी वेबसाइट पर आप विजिट कर सकते हैं और ये सारे कोर्सेज आप देख सकते हैं। अगर मैं बाकी कोर्सेज की बात करूं अदर देन पॉलिटी आईआर या GS2 की, तो उसके लिए आप हमारी जो वेबसाइट है that is OOkul dot co इस पर विजिट कर सकते हैं। और साथ ही साथ आप हमारे जो बाकी यूट्यूब चैनल्स हैं, अलग अलग सब्जेक्ट के जो यूट्यूब चैनल्स हैं, जैसे ये वाला वीडियो तो आप पॉलिटी में देख रहे हैं, जो बाकी सब्जेक्ट है वहां पर भी आप विजिट कर सकते हैं, करंट अफेयर्स के चैनल पर भी विजिट कर सकते हैं। और साथ ही साथ जो कंटेंट रिलेटेड डाउट है उसके लिए आप नीचे कमेंट सेक्शन में जो है अपना मैसेज लिख सकते हैं, या फिर आप हमें जो है Telegram पर ज्वाइन कर सकते हैं, Telegram पर हमारा ग्रुप है, और साथ ही साथ आप Social Media पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं। तो अब इसी तरीके से जो भी करंट की न्यूज़ होगी है ना, वो टॉपिक वाइज हम लोग लेके अपना जो रिस्पेक्टिव चैनल्स हैं उस पर कवर करेंगे, ठीक है। सारी के सारी जो न्यूज़ है उसको हम अगर करंट अफेयर्स वाले चैनल पर देखते जाएं तो फिर वो मतलब अच्छा नहीं है, क्योंकि सारे के सारे चैनल्स को अलग अलग बनाने के पीछे जो मकसद था, जो मोटिव था, वो यही था कि आपको एक सब्जेक्ट का जो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन है या जो सारे का सारा कंटेंट है, चाहे वो स्टैटिक हो चाहे वो करंट का हो, वो आपको एक ही चैनल पे मिले। तो सिमिलरली जैसे ये पॉलिटी रिलेटेड न्यूज़ है तो इसको हमने यहाँ पर कवर कर लिया है। और भी बाकी जो न्यूज़ होंगी, बी इट इकोनॉमी से रिलेटेड होगी, हिस्ट्री से रिलेटेड होगी, ज्योग्राफी से रिलेटेड होगी और या फिर एनवायरनमेंट से रिलेटेड होगी, वो सब हम अपने रिस्पेक्टिव चैनल्स पर जो है वो कवर करेंगे। तो अगर आप लोगों से मेरी यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग इन चैनल्स पर विजिट कर लीजिए, चैनल सारे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि उससे ये फ़ायदा होगा कि जब भी जो इन्फॉर्मेशन या जो भी इस तरीके की न्यूज़ या कुछ भी कंटेंट हमारी तरफ से आएगा वो आपको वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.